हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। आज 19 सितंबर 2020 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे इंडिया एंड चाइना के बॉर्डर पर जो इश्यूज हुआ है उसमें एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक जो कवर करेंगे। यहाँ पर बताया गया कि 10 ऐसे पेट्रोलिंग पॉइंट्स हैं जहाँ पर चाइनीज़ के द्वारा ब्लॉक किए गए, जिसकी वजह से चाहे वो देपसिंग रीजन हो, चाहे वो पंगोंग शोल लेक वाला रीजन हो, उन सब पर कहीं ना कहीं एक इश्यूज क्रिएट हुआ, कहीं ना कहीं एक प्रॉब्लम क्रिएट हुआ। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एलएसी जो है पूरी तरीके से डिफाइन नहीं है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल आखिर जाएगी कहाँ से, तो इसको डिफाइन करने का एक जो तरीका होता है वो है पेट्रोलिंग पॉइंट, ठीक है। तो ये नंबर्स दिए गए हैं, नंबर्स को ध्यान रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये अगर आप सिक्योरिटी फोर्सेज में हैं, DEFENCE में, तब आप ज़रूर ध्यान रखिए, बट एज ए Student आपसे इतनी चीज़ें नहीं पूछी जाएगी एग्जाम में। तो ये बताया गया कि ये नंबर्स है पेट्रोलिंग पॉइंट जहाँ पर कहीं ना कहीं ब्लॉक करने की कोशिश की गई चाइना के द्वारा, और देपसांग प्लेन से लेकर नीचे अगर साउथ, साउथ में देखें तो पंगोंग शो लेक तक ये सारे ब्लॉकेड करने की कोशिश की गई, जिसकी वजह से इश्यूज क्रिएट हुए। और कहीं ना कहीं दोनों अगर पेट्रोलिंग बंद करेंगे तो या पेट्रोलिंग उनको ब्लॉक करने की कोशिश करेंगे तो डेफिनेटली दोनों तरफ से जो है इश्यूज क्रिएट होंगे, और वही बॉर्डर पर एक डिस्प्यूट का बड़ा रीजन रहा है। उसके बाद सेकंड इंपॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक अलग एंगल से चीज़ों को बताया गया है। देखिए, मीडिया ट्रायल या मीडिया की फ्रीडम के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने कई सारी चीज़ें बताई गई है। ये पूरा चीज़ें है क्यों न्यूज़ में, उसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, ठीक है। एक चैनल का नाम है सुदर्शन टीवी और उसके एडिटर इन चीफ जो है सुरेश कुछ करके हैं, डैश डैश डैश, ठीक है, उनको छोड़ दीजिए। लेकिन उन्होंने एक प्रोग्राम लॉन्च किया और जिसका नाम है बिंदास बोल करके, और कहीं ना कहीं उन्होंने ये कोशिश करी ट्राई करने की कि मुस्लिम कम्युनिटी को एक प्रायोरिटी दी जा रही UPSC में एंट्री करने के लिए, UPSC सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में सेलेक्ट होने के लिए उनको अधिक चांसेस दिए जा रहे हैं या अलग-अलग कंडीशन उन्होंने बताई, ठीक है। तो उन सब चीज़ों के बारे में सुप्रीम कोर्ट की क्या स्टेटमेंट है, सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, उन सब के बारे में डिटेल से हम लोग समझेंगे। सबसे पहले अगर आप पूरा UPSC का नोटिफिकेशन देखेंगे तो उसमें रिजर्वेशन के बारे में कहीं भी ऐसा रिलीजन के बेसिस पर कोई रिजर्वेशन नहीं है, अगर आप उसको अच्छे से ऑब्जर्व करेंगे। और दूसरी बात, जो इस टेलीविज़न चैनल ने जो एलिगेशन लगाया कि जो फाउंडेशन है, मल्टीपल फाउंडेशन है जो मुस्लिम कम्युनिटी को या मुस्लिम स्टूडेंट्स को, अ, कोचिंग के लिए प्रमोट करते हैं, लाइक ज़कात फाउंडेशन है, इनको प्रायोरिटी दी जा रही है गवर्नमेंट की तरफ से, इनको फंडिंग की जा रही है, तो उसके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, उन सब चीज़ों के बारे में हम लोग ऑब्जर्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात करें कि हम एक ऐसे नेशन की तरफ जाएंगे जहां पर एक कोहेजिव यानी एक तरीके से पॉजिटिव एनवायरनमेंट हो, इसके अंदर नेशनल सिक्योरिटी इंपॉर्टेंट है और ह्यूमन राइट, ह्यूमन डिग्निटी, उन सबको भी प्रमोट करना हमारे इंपॉर्टेंस में है। इसके अलावा इन्होंने बताया कि इस तरह के जो अटैक आप कर रहे हैं मीडिया के थ्रू जो है वो कहीं ना कहीं ऐसे मार्जिनलाइज सेक्शन जो है जो मेन स्ट्रीम के अंदर आना चाहते हैं और उसको एक कम्युनिट, कम्युनल एंगल देने की कोशिश की जा रही है, तो ये एक अलग मोड में चला जाएगा और हमारी जो प्रायोरिटीज़ है वो उसका भी एक एंगल शिफ्ट होगा। इनके अलावा इन्होंने कहा कि हर एक कम्युनिटी चाहती, चाहे वो किसी भी रिलीजन की हो, किसी भी कास्ट की हो, वो चाहती है कि हमारा ब्यूरोक्रेसी के अंदर जो है वो एक तरीके से रिप्रेजेंटेशन हो, तो इसमें कुछ गलत क्या है और वो पॉजिटिव तरीके से हो रहा है। अगर आप अपने बच्चों को पढ़ाकर ब्यूरोक्रेसी के अंदर भेज रहे हैं तो इसमें कुछ गलत नहीं है, ठीक है। इसके अलावा कई सारी चीज़ें हैं जिसके बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया है। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट या हमने इमरजेंसी के टाइम पे देखा था कि किस प्रकार से, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे वो ह्यूमन डिग्निटी के बारे में बात हो, कि किसी भी कम्युनिटी की डिग्निटी के बारे में सवाल जो उठाते हैं, तो एक तरीके से ये हमारा हमारी जो कल्चर, हमारी कॉन्स्टिट्यूशन, उस सब चीज़ों का भी कहीं ना कहीं वोलेशन है, ठीक है। तो प्रोग्राम जो भी उनको वो लॉन्च करने वाले थे, उनको कहीं ना कहीं कहा कि ये एक तरीके से इस पर बैन लगा देना या इसको पूरी तरीके से रोक देना, ये भी कहीं ना कहीं एक नेगेटिव है, इसका भी एक अपना। इसके बाद इन्होंने बताया कि अगर हम किसी भी सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट को उसको टेरर से लिंक कर देते हैं तो ये एक बड़ा ही मतलब ख़तरनाक लेवल की जो है वो चीज़ें हो जाती है। हर एक चीज़ को टेरर से लिंक नहीं किया जा सकता। इसके अलावा किसी क्लास को, किसी रिलीजन को आप पूरी मुस्लिम कम्युनिटी को टारगेट करेंगे तो ये सारी चीज़ें जो है ये कहीं ना कहीं पहली बात तो एक जर्नलिज्म या आप जर्नलिस्ट के राइट्स क्या होते हैं उसको भी क्वेश्चन मार्क करता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम लोग जो है बैन या इस तरह की चीज़ें किसी भी प्रोग्राम को बैन नहीं करेंगे डायरेक्टली, लेकिन ये हमारे लिए एक्सट्रीम स्टेप हो जाएगा कि इस तरह की चीज़ें करना, और इसमें government of India, state government और खुद मीडिया को भी अपने सेल्फ रेगुलेशन होने चाहिए कि वो क्या चीज़ें जो है वो शो कर रहे हैं, ठीक है। प्री टेलीकास्ट इस तरह की चीज़ों को बैन करना जो है वो सुप्रीम कोर्ट के लिए चैलेंजिंग है, क्योंकि वो एक एक्सट्रीम रिसोर्सेज हो जाता है और हम इसमें जो है वो कहीं ना कहीं लाइक इस तरह का कोई option like child sexual abuse हो, जेंडर वायलेंस हो और मैट्रिमोनियल या इवन पर्सनल रिलेशनशिप, इन सब चीज़ों में हम कर सकते हैं। लेकिन अब इसमें मीडिया को सोचना पड़ेगा कि आपका सेल्फ रेगुलेशंस क्या है। हम इनको कम्प्लीटली बैन भी नहीं कर देना चाहिए, लेकिन इस तरह की चीज़ें जो आप कर रहे हैं ये एक तरीके से injection is like a nuclear missile, ठीक है। इस तरह की चीज़ें जो है आप न्यूक्लियर मिसाइल जैसी है। और कम्युनिटी हारमोनी की बात जो हम करते हैं, ये कहीं ना कहीं इस तरह की चीज़ें आप कम्युनल एंगल चीज़ों को दे रहे हैं किसी भी चीज़ को। और हाँ, आप इन्होंने ये कहा कि अगर आपको ज़कात फाउंडेशन के फंडिंग को लेकर कुछ इश्यूज है तो आप उस पर डिस्कशन करिए, इन्वेस्टिगेशन करिए, अपनी अपने जो चैनल है उसको रन करिए, बट इस तरह की चीज़ें मत करिए जो कहीं ना कहीं एक रिलीजन को टारगेट करेगी या फिर एक तरीके से कह सकते हैं कि आ, एक पर्टिकुलर रिलीजन या पर्टिकुलर चीज़ों को आप कनेक्ट या कम्युनल एंगल देने की कोशिश करेंगे, यानी आपको टारगेट नहीं करना चाहिए किसी भी माइनॉरिटी कम्युनिटी को।
इसके बाद रिसेंटली जो है पेटीएम एक एप्लीकेशन है, आपने ज़रूर सुना होगा, नहीं सुना तो कोई दिक्कत नहीं है, इतना बड़ा इशू नहीं है। तो उन्होंने गूगल प्ले स्टोर जो होता है उससे उनको हटाया गया था। क्यों हटाया गया था, जस्ट एक इन्फॉर्मेशन उसके बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर इन्होंने एक पेटीएम क्रिकेट लीग के नाम से कुछ जो है आपको पेटीएम ट्रांजेक्शन करने पर कुछ आपको कैशबैक मिलेगा। तो गूगल ने ये कहा है कि इस तरह की चीज़ें करना ये उनकी पॉलिसीज़ का वोल्यूशंस है, और उसके बाद उन्होंने इसको जब रिवाइव किया, चेंज किया, उसके बाद उसको वापस प्ले स्टोर में इंक्लूड किया गया। अगर आप गूगल प्ले स्टोर को में सर्च करेंगे, जितनी भी ऐसी गैम्बलिंग या सट्टेबाजी जैसी एप्लीकेशंस हैं वो उसके अंदर नहीं मिलेगी, क्योंकि ये गूगल प्ले स्टोर की या गूगल प्ले की एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस है जिसको वो फॉलो करता है। इसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट ने एक इम्पोर्टेंट स्टेप लिया है किसके बारे में, डिजिटल डिवाइड को ब्रिज करने के लिए, डिजिटल डिवाइड जो बढ़ रहा है उसको कवर करने के लिए, उसको हम थोड़ा ऑब्जर्व करेंगे। यहाँ पर डिस्कशन किया गया है कि रिसेंटली जो चीज़ें हो रही कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से स्कूल एंड कॉलेजेस जो है ऑलमोस्ट बंद पड़े हैं। तो इस टाइम क्या हो रहा है, ऑनलाइन एजुकेशन पर जो है वो काफ़ी फोकस किया जा रहा है। लेकिन एक ऐसा तबका है, ऐसी सोसाइटी का पार्ट है जिसमें ऑनलाइन एजुकेशन छोड़ दें, उसमें हम डिजिटल गैजेट्स लाइक मोबाइल हैं, लैपटॉप है, वो सारी चीज़ें नहीं हैं। तो इसके लिए दिल्ली हाई कोर्ट में पिटिशन फाइल की गई कि ऑनलाइन एजुकेशन में सबको फ्री एक्सेस होनी चाहिए। तो उन सब के बारे में दिल्ली हाई कोर्ट ने क्या बोला है कि आप जल्द से जल्द ऐसे सेक्शन जैसे इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन हो गया, डिसएडवांटेजेस ग्रुप जिनको बेनिफिट नहीं मिल रहा, उनको जल्द से जल्द जो है एक्सेस करवाइए इस तरह की चीज़ें, ताकि ये जो गैप बनेगा एजुकेशन के मामले में अमीर और गरीब के बीच में या एक्सेसिव एक्सेस नहीं होंगे गैजेट, तो इसमें एक लर्निंग जो है गैप बनेगा, वो नहीं होना चाहिए। और इन सब के अलावा उन्होंने कई इंपॉर्टेंट चीज़ें भी, प्रोविजंस भी बताए कि इस तरह की चीज़ें अगर आप ये नहीं कर रहे हैं, मतलब आप ये इक्विपमेंट प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं, पहली बात तो ये एलिमेंट्री एजुकेशन का पार्ट है कि आपको बैरियर सारे हटाने होंगे एजुकेशन के मामले में, और ये कहीं ना कहीं राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 के सेक्शन 3, 8, 12, 1 सी इन सब का वॉयलेशन है। इन सेक्शंस को ध्यान रखना ज़रूरी नहीं है, आप इसमें सीधा लिख सकते हैं राइट टू एजुकेशन के कुछ सेक्शंस का वॉयलेशन है। इनके अलावा अगर हम बात करें तो राइट टू एजुकेशन के अंदर 25% ई डब्ल्यू एस और ये डिसएडवांटेज ग्रुप जो है, यानी ऐसे लोग जो फ़ी पे नहीं कर सकते, उनको इंक्लूड करने के लिए राइट टू एजुकेशन एक्ट लाया गया था। लेकिन अगर आप डिजिटली डिवाइड कर देंगे इस पूरे सेक्शंस को, तो ये राइट टू एजुकेशन एक्ट का तो वायलेशन है ही है। इसके अलावा आर्टिकल 14, आर्टिकल 20 और आर्टिकल 20 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन यानी फंडामेंटल राइट्स का भी ये वायलेशन है। तो UPSC पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है right to education, digital education और बेसिक फंडामेंटल राइट जो है वो तो हमेशा UPSC के one of the favourite topic रहे हैं, तो ये चीज़ें हैं। इसके अलावा एक कमेटी फॉर्म की जाएगी जिसमें जल्द से जल्द इसमें जो है वो एक्शन लिया जाना चाहिए। एक एनजीओ है जस्टिस फॉर ऑल, उन्होंने ये अब पीआईएल जो है वो दर्ज की थी, वो फाइल की थी हाई कोर्ट के अंदर। आप लोगों को नीचे कमेंट करना कि पीआईएल जो है public interest litigation, public interest litigation ये कब शुरू हुई थी और ये बेसिकली कि कौन चीफ जस्टिस उस, उस टाइम ये किसकी अवधारणा कह सकते हैं, किसका ये कंसेप्ट था, वो आप नीचे कमेंट करेंगे, ठीक है। इसके बाद पेज नंबर 11 पे दो तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। पहली बात, अक्टूबर 2 को वैभव प्लेटफॉर्म लॉन्च किया जाएगा। वैभव बेसिकली क्या है वो हम समझेंगे। Department of science and technology and defence research and development organisation DRDO जो है वो एक ऑनलाइन डिस्कशन करेगा। एक मंथ, पूरे लंबे मंथ तक ये चलने वाला है, non resident of Indian scientist के द्वारा, ठीक है। इसके अलावा ये इवेंट जो है इनॉग्रेट किया जाएगा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा। वैभव का फुल फॉर्म है वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक समिट, ठीक है। इसके अंदर किन चीज़ों पर डिस्कशन होगा उसके बारे में हम यहाँ पर सीधा देख लेते हैं। इसके अंदर की एरिया ऑफ डिस्कशन रहेंगे quantum technologies, artificial intelligence, machine learning, electronics and semiconductor technologies, communication technologies, photonics, computational and data science and aerospace technology. ये सारे जो हैं इसके अंदर की पार्टनर रहेंगे। और इसके अलावा यहाँ पर वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक इसका फुल फॉर्म है, प्राइम मिनिस्टर साहब इसको इनोग्रेट करेंगे और N R K non resident scientist को इसके अंदर इंक्लूड किया जाएगा। और department of science and technology जो है और defence research and development organisation combinedly इस चीज़ को ऑर्गेनाइज करेंगे। तो वैभव करके ये प्लेटफॉर्म है, ठीक है। इसके बाद एक नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल जो इस बार बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड है, आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल जो है कब बनी थी और इस टाइम इसके चेयरपर्सन कौन है। तो नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल एक इंपॉर्टेंट प्रोविज़न था कि जितने भी एनवायरनमेंट रिलेटेड लॉज हैं उनको अगर कोई वायलेशन होता तो एक स्पेशल बॉडी बना दी जाए। और ये फंडामेंटल राइट के अंडर भी आर्टिकल 21 के अंदर जो राइट टू एनवायरनमेंट है, क्लीन एयर बोल सकते हैं या क्लीन एनवायरनमेंट का जो राइट है, उन सबको रिस्टोर करने के लिए बनाई गई थी। दिल्ली हेडक्वार्टर है और कई जगह पर इसके रीजनल ऑफिस हैं, ठीक है। तो अब ये न्यूज़ में क्यों है? ये बेसिकली वेस्ट बंगाल में एक जगह है जिसके बारे में ये न्यूज़ में है और ये जगह का नाम है रविंद्र सरोवर करके, ठीक है। ये रविंद्र सरोवर में एनजीटी ने जो बैन कर दिया था कि कोई भी यहाँ पर पूजा, कम्युनिटी पिकनिक ऑर्गेनाइजेशन नहीं होगा। और ये कहीं ना कहीं इसके बाद स्टेट गवर्नमेंट जो है वो चाहती कि यहाँ पर छठ पूजा जो होती है एक फेस्टिवल ईस्टर्न स्टेट के अंदर, खासकर झारखंड, बिहार, वेस्ट बंगाल, उसको अलाउ किया जाए, ठीक है। तो इसके बाद इन इन दोनों के बीच में स्टेट गवर्नमेंट और एनजीटी के बीच में इश्यूज है कि कैसे रिसोल्व किया जाएगा। तो एनजीटी के बारे में आप लोगों को कमेंट करना है, इसका गठन कब हुआ था, इसको कब ये फॉर्म की गई थी और इसके चेयरपर्सन या इस टाइम पे मुखिया कौन है, ठीक है। इसके बाद एक बम्बू सूट करके एक चीज़ है जो न्यूज़ में, और ये कहा गया कि इम्यूनिटी बूस्टर के रूप में काम करेगा। इसके अंदर 17 एमिनो एसिड होते हैं और जो कि जिनमें से 8 काफ़ी एसेंशियल है, ये आप यहाँ पर आप देखेंगे। अगर आप बम्बू या बांस के बारे में देखें तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, और ईस्टर्न स्टेट में भी अगर हम देखें झारखंड और इस साइड जो है छत्तीसगढ़ साइड थोड़ा थोड़ा इम्प्रूवमेंट यहाँ पर ट्राइबल पॉपुलेशन के लिए एक इंपॉर्टेंट इकोनॉमिकल पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ये इसके अंदर पॉलिसी भी चेंज करी थी गवर्नमेंट ने, इसको ट्री से हटा के ग्रास के अंदर यानी घास में इंक्लूड कर दिया था। उसका इम्पैक्ट क्या होता है, अगर हम इसको ट्री में काउंट करेंगे तो पेड़ों को काटना या उसके लिए एक बहुत लंबी चौड़ी पॉलिसीज़ है। अगर ग्रास में उसमें काउंट करेंगे तो उसको हम कट कर सकते हैं, उसकी जो है एग्रीकल्चर में इंक्लूड कर सकते हैं, कोई इश्यूज़ नहीं होगा। ठीक है, तो ये माना जाता है कि इम्यूनिटी बूस्टर के रूप में काम करता है, बॉडी के अंदर रेजिस्टेंस इंक्रीज करता है किसी वायरल अटैक्स के अंदर। ठीक है, इसके अलावा कल वर्ल्ड बम्बू डे था और उसके बाद यहाँ पर बताया गया कि दुनिया के अंदर बम्बू ट्रेड या बांस से रिलेटेड जो इकोनॉमी है या बम्बू सूट से रिलेटेड उसकी ग्लोबल मार्केट इस टाइम 1700 मिलियन डॉलर है, जो कि बहुत बड़ा एक मार्केट है। भारत के अंदर मोस्टली जो है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के अंदर ये की जाती है और बड़ी संख्या में ट्राइबल इकोनॉमी के लिए एक इम्पॉर्टेंट ये पैरामीटर हो सकता है, एक, एक तरीके से इम्पोर्टेंट ये प्रोडक्ट हो सकता है। ठीक है, इसके अलावा कई सारी कंट्री जैसे फिलीपींस है वो सब इसके बारे में काम कर रही है। और हिंदू रीजन के हिंदू में भी ये न्यूज़ आई थी कि फेस्टिवल टू मार्क यानी वर्ल्ड बम्बू डे को ऑर्गेनाइज किया गया था, 2009 में प्रपोज किया गया था और ये वर्ल्ड बम्बू ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में डिस्कशन किया गया कि हाँ इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन भी होने चाहिए। अगर इंडियन कंटेक्स्ट में देखें तो भारत में नेशनल बम्बू मिशन जो है उसमें बताया गया कि भारत में 13.96 मिलियन हेक्टेयर जो है एरिया इसके अंडर आता है। चाइना जो है वो एक्सपोर्ट के मामले में रिचेस्ट है, लेकिन भारत भी काफ़ी रिच है इस की डाइवर्सिटी को लेकर, इसके अलग अलग कॉन्टेक्स्ट को लेकर। और एक्सपोर्ट में अगर हम देखें तो चाइना बड़ी संख्या में इसका एक्सपोर्ट करता है और इंडिया भी इसमें अच्छी खासा जो वो एक्सपोर्ट कर रहा है। इन सब के अलावा international network for bamboo and rattan जो है वो उन्होंने कहा कि एक्सपोर्ट के मामले में 68% जो है वर्ल्ड में चाइना एक्सपोर्ट करता है। और रेटन प्रोडक्ट्स की बात करें तो एक एक हज़ार एक सौ बारह डॉलर जो इसकी वैल्यू है। ठीक है, तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इसके बारे में। उसके बाद हम वर्ल्ड वाले सेक्शन में जाएंगे। देखिए फॉरेन सेक्शन में एक ही न्यूज़ जो है इम्पोर्टेंट में है और वो है चाइना के कुछ फ्लाइट फ्लाइटर्स हैं जो ताइवान के ऊपर से उनका इश्यूज हुआ। ताइवान पर चाइनीज चाइनीज जो फ्लाइट हैं, खासकर जो फाइटर प्लेन जो होते हैं, उन्होंने उसकी जो वायलेशंस किया। इसके ये सब चीज़ें क्यों हो रही है, क्योंकि वहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स के ऑफिशियल्स वहाँ पर आए हुए हैं और चाइना ने ये कहा है कि अगर यूनाइटेड स्टेट्स से ताइवान रिलेशन इंक्रीज़ करता है तो उसके पास कई सारे ऑप्शन हो सकते हैं, इन फ्यूचर वो उसके साथ वॉर में भी जाए। ठीक है, हालांकि ताइवान जीत पाएगा नहीं जीत पाएगा ये एक अलग कंसर्न है, लेकिन भारत की फोर्सेज की तरफ से या हमारे जो एयरफोर्स के ऑफिसर ये बताते हैं जो कि जैसे भारत के सामने इंडिया दो फ्रंट है, पाकिस्तान और चाइना, तो चाइना के पास मल्टीपल फ्रंट होंगे, जैसे ताइवान, इंडिया, उनका एक रीजनल जिनजियांग, यहाँ पर उइगर कम्युनिटी जो है उनके खिलाफ कहीं ना कहीं है, वो मीडिया में शो नहीं होता। इसके अलावा जापान है, ऊपर अगर हम देखें मंगोलिया, रशिया, इन सब से उनके रिलेशन ख़राब है। हालांकि रशिया और मंगोलिया वार में जाएंगे नहीं जाएंगे वो एक अलग चीज़ है, बट कई सारे फ्रंट हैं। इसके अलावा उन्होंने इंडिया को भी क्रिटिसाइज़ किया कि भारत जो यूएस का अलाई बन रहा है या एक तरीके से इसको किसी ग्रुप में इंक्लूड हो रहा है, ये नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट या गुट निरपेक्ष आंदोलन की एक हमारी पॉलिसी थी, उसको हमने गिव अप कर दिया है, ठीक है। और क्वाड के हम मेंबर बन रहे हैं जिसमें इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया और यूएस हो गए, उन सब के थ्रू एक कोलिशन बनाना चाहता है, मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन बनाना चाहता है, उन सब के बारे में उन्होंने वो कुछ कहा, उन सबको छोड़ देते हैं। इसके अलावा चाइनीज़ हैकर्स ने जो स्पेनिश वैक्सीन जो है उसे डेटा जो स्टोल करा, इस तरह की रिपोर्ट्स हैं। तो चाइनीज़ पर डेटा चोरी का हमेशा से आरोप लगता है और वो आरोप कहीं ना कहीं सही भी है। कई सारी इसी वजह से इन पर ट्रस्ट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इसीलिए आप देखेंगे फाइव जी नेटवर्क में इनकी जो कंपनी है हुआई करके जो भी है, उस पर भी एलिगेशन लगते हैं कि आप नेशनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट बन सकते हैं। तो इसलिए प्राइवेसी को लेकर इस तरह के अटैक ये कंटिन्यू करते रहते हैं। बेलारूस में वही इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट है पॉलिटिकल पार्टीज़ को लेकर, वहाँ पे प्रेसिडेंट और उनके अपोजिशन लीडर्स को लेकर कि वहाँ पर एक स्टेबिलिटी आए पॉलिटिकली, वो सारी चीज़ें हैं। बेलारूस के बारे में हमने पहले भी देखा है, फिर से अगर आप चाहेंगे तो बेलारूस के बारे में आप देख सकते हैं। यहाँ पर अगर आप ज्योग्राफिकली देखेंगे बेलारूस की लोकेशन, ज्योग्राफिकली अगर हम देखें तो ईस्टर्न यूरोपियन कंट्री है, राइट हैंड साइड इसको आप रशिया दिखे, देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर यूक्रेन आपको देखने को मिलेगा, पोलैंड है, लिथुआनिया है और लाटविया, ये सारी कंट्री आपको इसके अराउंड कंट्री देखने को मिलेगी। बेलारूस के बारे में पॉलिटिकली कुछ इश्यूज है वहाँ के प्रेसिडेंट और अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज़ को लेकर, इलेक्शन के तरीके को लेकर, उन सब वजह से न्यूज़ में है, ठीक है। इसके बाद इकोनॉमी या बिजनेस सेक्शन में एक इंपॉर्टेंट सी न्यूज़ है दो तीन, उनको थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर कंट्री ऑफ ओरिजिन के बारे में जो एक डिसीजन लिया गया था हमारी कॉमर्स मिनिस्ट्री द्वारा, यानी कोई भी प्रोडक्ट होगा जो अगर फॉरेन से आएगा तो उसको ये कंपलसरी उसको origin of country of origin जो है मेंशन करना पड़ेगा। इसके लिए बाकायदा एक रूल बनाया गया है, custom administration of rule of origin under trade agreement rules 2020 कारोटोर 2020 करके है। ये बेसिकली ये सारी चीज़ें क्यों की गई, देखिए भारत की बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का मतलब है कि वहाँ पर टैरिफ और इस चीज़ों के बैरियर्स नहीं होंगे, बहुत ही स्मूथली जो है ट्रेड किया जा सकता है। इसके अलावा आसियान हो चाहे वो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स हो, आसियान में अगर हम देखें तो हमारा उनके साथ एग्रीमेंट है और पांच इंपॉर्टेंट कंट्री जहाँ से हमें ज़्यादा एक्सपोर्ट या इम्पोर्ट करते हैं, जिसमें इंडोनेशिया, मलेशिया, थाईलैंड, सिंगापुर और वियतनाम।
अब हो क्या रहा था कि इस फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में जब तक ये ओरिजिन, कंट्री ऑफ ओरिजिन नहीं थी तो चाइना अपना प्रोडक्ट डायरेक्ट नहीं भेज रहा था, इनके थ्रू हमारे पास भेज रहा था कि उनको फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के तहत जो छूट मिलती वो मिले। लेकिन अब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में ये मेंशन कर दिया गया है कि आपको बताना पड़ेगा ये प्रोडक्ट किस कंट्री का है, ठीक है। तो उनके बाद ये सारी चीज़ें की गई है। इसके अलावा भारत का न केवल आसियान ग्रुप्स के साथ बल्कि जापान, साउथ कोरिया, इन कंट्रीज़ के साथ भी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, जिसमें बेसिकली दो पार्टनर कंट्रीज़ के बीच में एलिमिनेट और किया जाता है कि एक तो रिड्यूस किया जाएगा जो कस्टम ड्यूटी होगी और जो एक्स्ट्रा या अनवांटेड ड्यूटी जो होती है उनको एलिमिनेट कर दिया जाता है, कस्टम ड्यूटीज़ हो या दूसरी जो भी उसमें टैरिफ हो, टैक्सीज हो, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर बताया गया कि जुल, जुलाई के अंदर जो है ई वे, सॉरी एक सेकेंड एक सेकेंड, अगस्त के अंदर ई वे बिल जो है वो three thirteen point eighty five lakh crore रुपए जनरेट हुआ है। ई वे बिल क्या है? जीएसटी के अंदर इलेक्ट्रॉनिक वे, वे या इलेक्ट्रॉनिक वे बिल जो है वो जनरेट किया जाता है। किसके अंदर? अगर कोई प्रोडक्ट जो है एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाएगा, इंटर स्टेट में जाएगा, तो इसकी डेटा बताते हैं कि कहीं ना कहीं इंप्रूवमेंट यहाँ पर हो रहा है। और ट्रांसपोर्टेशन में या बिजनेस में अगर हम देखें तो ये इकोनॉमिक एक्टिविटी को रिफ्लेक्ट करता है कि उसने धीरे धीरे एक्टिविटीज़ को पिक करना शुरू किया है। ई वे, इसके अलावा इसमें एक G S T N word use किया गया, जी एस टी एन डेटा के बारे में। जी एस टी एन क्या है? जी एस टी के अंडर ही एक टेक्नोलॉजिकल डेटा को मैनेज करने के लिए जी एस टी नेटवर्क नाम से ये बनाया गया था और इसके थ्रू जो है ई वे बिल डेटा को आप डाउनलोड कर सकते हैं और ये पूरा का पूरा सिस्टम चलता है किसके अंडर, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के एन आई सी के अंडर। तो ये जी एस टी का ही एक पार्ट है कि डेटा को मैनेज करने के लिए, टेक्नोलॉजिकली डेटा को मैनेज करने के लिए। इसके बाद दो इंपॉर्टेंट एडिटोरियल और दो ऐसे एडिटोरियल जिसके बारे में ब्रीफ में आपको बताऊंगा वो क्या है और क्यों न्यूज़ में रहे थे पिछले, क्योंकि ये रिपीट मोड में है। तो रिसेंटली सबसे पहले बात करेंगे मार्केट फेलियर को लेकर, और ये आर्टिकल बेसिकली एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। रिसेंटली तीन ऐसे बिल जो है पास किए गए हैं पार्लियामेंट के द्वारा, या वो अंडर प्रोसेस है, पास होने में लगभग हो ही जाएंगे। तो जिसके अंदर जिनके ऊपर बड़ी संख्या में गवर्नमेंट और जो फार्मर एसोसिएशन है उन सब के बीच में एक इश्यूज़ है। क्या इश्यूज़, उन सब चीज़ों को हम थोड़ा समझेंगे। तो रिसेंटली हुआ क्या है कि एक इम्पोर्टेंट मिनिस्टर थी कैबिनेट हरसिमरत कौर बादल, जो कि शिरोमणि अकाली दल पॉलिटिकल पार्टी पंजाब से वो आती हैं, तो वो फूड प्रोसेसिंग मिनिस्टर थी कैबिनेट के अंदर, उन्होंने रिजाइन कर दिया है कि इसको लेकर कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो चीज़ें की जा रही है वो कहीं ना कहीं एक नेगेटिव उनके लिए होगी। ये जो तीन बिल हैं ये बेसिकली एक ऑर्डिनेंस लेकर आई थी गवर्नमेंट, और उनको जो है रिप्लेस करके एग्रीकल्चर रिलेटेड इसमें चीज़ें क्या करेगी कि वो एक बिल बनाएगी या एक एक्ट के थ्रू उनको लागू करने वाली। इनके अंदर बेसिकली एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ के ट्रेड को लेकर हो, प्राइस एश्योरेंस को लेकर हो, ठीक है। इनके अलावा फार्म सर्विसिंग इंक्लूडिंग कॉन्ट्रैक्ट हो, स्टॉक को लिमिट करेगी इसेंशियल कमोडिटीज़ के अंडर। ये सारे इनके पर्पज़ थे कि हम इसलिए इसको लेकर आ रहे हैं कि फार्म इकोनॉमी को रिवाइवल कर दें। अब अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज क्या बोल रही हैं कि ये एक तो पहली बात इसमें ट्रेड का जो एक तरीके की चीज़ें वो उसको रिवोक करने की, उसको आप डैमेज करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें, इन्होंने कहा कि एग्रीकल्चर और मार्केट जो हैं ये दोनों स्टेट सब्जेक्ट के अंदर आते हैं, आप इसमें कहीं ना कहीं सेंट्रलाइजेशन थोप रहे हैं या हमारे बेसिक जो सब्जेक्ट हमें दिए गए हैं कि हम इस पर कानून बना सकते हैं, ये उसका वायलेशन है। इसके अलावा बताया गया कि एमएसपी जो है मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ये कहीं ना कहीं उसको डैमेज कर सकता है। इसके अलावा थर्ड इंपॉर्टेंट बता, इसमें बताया गया कि एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी जो है ये भी इसको भी कहीं ना कहीं वॉयलेशन कर सकते हैं, ये बैकबोन की तरह काम करता है और स्टेट गवर्नमेंट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एपीएमसी एक्ट बेसिकली क्या है, एपीएमसी एक्ट के अंदर स्टेट गवर्नमेंट के अंडर ये बेसिकली आता है और इसमें प्रोविजंस ये दिए गए हैं कि हमें एपीएमसी के through agriculture produce market committee के थ्रू जो है वो फार्मर्स के लिए जितनी भी प्रॉब्लम उनको रिसोल्व किया जा सके, चाहे चाहे वो मिडिल मैन को लेकर हो, उनको टाइम पे पेमेंट मिले, वो सारी चीज़ें हैं, उनकी क्रॉप जो है वो टाइम पे उसका प्रोक्योरमेंट हो, ख़रीद हो, उन चीज़ों को ये ऑब्जर्व करता है, देखता है, रेगुलेट करता है। लेकिन इसमें भी कहीं ना कहीं आपने इश्यूज हो सकते हैं इस चीज़ को लेकर। और फार्मर्स के दो बड़े सवाल हैं इसमें। पहली बात, कहीं ना कहीं मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है या न्यूनतम समर्थन मूल्य, उस पर क्वेश्चन मार्क हो सकता है कि उसकी वैल्यू मिलेगी नहीं मिलेगी। और दूसरा फार्मर जो क्वेश्चन कर रहे हैं वो ये कि आप जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग फार्मिंग को प्रमोट करने जा रहे हैं, ये कहीं ना कहीं फार्मर्स का एक्सप्लोइटेशन यानी उनका शोषण जो उसको इंक्रीज करेगा। इसके अलावा यहाँ पर जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी इस चीज़ को बोला था कि ये जो एक्ट है इसके बारे में मिस इन्फॉर्मेशन दी जा रही है, एमएसपी को कभी भी जो वो ख़त्म नहीं किया जाएगा और एमएसपी पे ही प्रोक्योरमेंट होगा। केवल और केवल फार्म एग्रीकल्चर सेक्टर में रिफॉर्म करने के लिए या फार्मर्स की इनकम को इंक्रीज करने के लिए वो चीज़ें कर रहे हैं। वो खैर क्या चीज़ें हैं, क्या पॉजिटिव नेगेटिव, वो दोनों पक्ष अपने अपनी जगह सही है, उनके अपने कंसर्न, उनके अपने तरीका किस तरीके क्यों हम इसको बना रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर यही बताया गया कि वो मिसलीड करने की कोशिश कर रहे हैं। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताएगी। अगर हम भारत के अंदर देखें तो एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर बड़ी संख्या में जो है वो स्मॉल फार्मर है, यानी बहुत छोटे किसान हैं जिनके पास मार्जिनल फार्मर भी जिसको बोलते हैं, ज़मीन का हिस्सा बहुत कम होता है, तो उन पर इस तरह की चीज़ें वो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की तरफ जाएंगे नहीं जाएंगे, उन सब चीज़ों पर एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है। इनके अलावा यहाँ पर हमें पता होना चाहिए कि national commission on फार्मर्स जो है, जिसको स्वामीनाथन कमीशन भी कई बार बोला जाता है, उन सब चीज़ों को जो इम्प्लीकेट कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। और इन सब के अलावा कि क्या मार्केट के अंदर प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को लिबरलाइजेशन करने से बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है, तो उन्होंने बताया कि बिहार गवर्नमेंट ने एपीएमसी सिस्टम को हटाया था और बड़ी संख्या में वहाँ पर रेवेन्यू लॉस्ट हुआ था और प्राइवेट इन्वेस्टमेंट भी इतना नहीं हुआ था। तो ज़रूरी नहीं कि जो आप चीज़ें करने की कोशिश कर रहे हैं उससे बहुत सारी चीज़ें पॉजिटिव हो। तो कई सारे सवाल इसमें हैं कि एक स्ट्रेंथन करने की कोशिश कर रहा है तो सरकार को कई सारी चीज़ें करनी चाहिए। पहला, एपीएमसी मार्केट सिस्टम को हम लोग फंडिंग कर सकते हैं, ट्रेड कार्टेल जो भी इश्यूज़ हैं उनको इम्प्रूव कर सकते हैं, फार्मर्स के लिए अच्छे खासे रोड बना सकते हैं ताकि वो अपने प्रोड्यूस जो होंगे, प्रोडक्शन जो है वो उसके अंदर आ, सेल कर सके टाइम पे, रियल टाइम इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए उनको। और इन सब के अलावा इस तरह की चीज़ें नहीं करनी चाहिए कि हैवीली सेंट्रलाइजेशन करने की चीज़ें हों। तो ये कहने का मतलब ये है कि एक स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट्स के बिना इस तरह की चीज़ें करने की जो कोशिश हो रही है, ये खासकर अनऑर्गेनाइज स्मॉल फार्मर जो है उनको काफ़ी डैमेज कर सकती है और इनका प्रोडक्टिविटी और इकोनॉमी पर भी एक नेगेटिव असर पड़ सकता है, क्योंकि ये टाइम कोविड नाइन्टीन का है और जहां एग्रीकल्चर सेक्टर में कहीं ना कहीं आपको दिख रहा है कि ग्रोथ हो सकती है, उसी एग्रीकल्चर सेक्टर में इस तरह के सवालों को भी एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है। तो गवर्नमेंट का अपना पक्ष है, अपोजिशन पार्टीज हो, फार्मर्स हो, उनका अपना पक्ष है, उन सबको जो कंसर्न किया जाना चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशनली भी एक अपना पक्ष है कि ये सारे, चाहे वो एपीएमसी एक्ट हो या मार्केट जिसको बोल सकते हैं और एग्रीकल्चर, दोनों ही स्टेट लिस्ट में आते हैं, तो किस हद तक लॉज फ्रेम किए जा सकते हैं, क्या सेंट्रलाइजेशन ये करने की कोशिश की जा रही है या एक तरीके से कहें कि इसको जो सेंट्रलाइजेशन है फेडरल स्ट्रक्चर उसको कहीं ना कहीं हल्का सा डैमेज करने की कोशिश की जा रही है, वो सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा इंडिया एंड जापान के रिलेशन के बारे में बताया गया कि जापान के अंदर नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं शिंजो एबे के रिजाइन के बाद, ये इनका नाम है योशिहिदे सुगा करके, ठीक है। इससे पहले अलग अलग मिनिस्टर्स में ये पार्टिसिपेट रहे। शिंजो एबे के साथ इंडिया के रिलेशन बहुत अच्छे रहे जब वो प्रेसिडेंट थे, वहाँ के प्राइम मिनिस्टर थे। तो इंडिया जापान टाइज में उन्होंने एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, खासकर special strategic and global partnership को बूस्टअप करने में दो इंपॉर्टेंट उनके रोल रहे हैं। पहला तो न्यूक्लियर पार्टनरशिप को के साथ जो एग्रीमेंट हुआ था इंडिया का जापान के साथ, ये UPSC ने भी पूछा था, सिविल न्यूक्लियर पार्टनरशिप जो है, और जापान ऐसी पहली कंट्री थी जिन्होंने किसी नॉन एनपीटी यानी नॉन ये जो है ये treaty of non proliferation treaty या एक तरीके से न्यूक्लियर से रिलेटेड ट्रीटी है, न्यूक्लियर वेपन्स को लेकर उसका यूज़ कैसे करना है, कैसे रेगुलेट करना है, उन सब चीज़ों के वाला ये पहली ऐसी थी जिसको सिविल न्यूक्लियर जो है हम वो हमें प्रोवाइड करेंगे। हालांकि उन्होंने स्ट्रिक्टली इस चीज़ को कहा है कि अगर हल्का सा ही वोलेशन होगा तो ऑटोमेटिकली ये कैंसिल हो जाएगी। तो इस टाइम जो प्राइम मिनिस्टर बने हैं इनके सामने कई सारे कंसर्न होंगे। पहली बात यूएस की इलेक्शन को वो ऑब्जर्व कर रहे हैं, चाइना का एग्रेशन है, टोक्यो ओलंपिक करवाना और सबसे इंपॉर्टेंट कोविड नाइन्टीन से कैसे सॉर्ट आउट करना है। तो इंडिया एंड जापान के रिलेशन ओवरऑल ठीक ठाक हैं अभी भी, और क्वाड को लेकर कहा गया कि शिंजो एबे के टाइम पे हमें एक अच्छी खासी एक एज मिली थी। इनके अलावा दोनों कंट्रीज़ के रिलेशन ठीक ठाक रहे हैं। इनके बाद अब कैसे रिलेशन ग्रो करेंगे वो एक अभी कंसर्न रहेगा इन फ्यूचर, ठीक है। इसके बाद देखिए इंडियन अफ़गानिस्तान के बारे में एडिटोरियल था जिसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि अफ़गानिस्तान और अफ़गानिस्तान से रिलेटेड जितने भी ग्रुप हैं, तालिबान हो या दूसरे चीज़ें हों, उनके बीच में पीस शांति समझौते के लिए बातचीत चल रही है, पीस टॉक जिसको बोल सकते हैं, दोहा कतर के अंदर, ठीक है। तो उन सब में इंडिया का क्या रोल हो सकता है, उन्होंने हमने ये क्लियरली बोला था कि अफ़गानिस्तान में जो भी पीस एस्टेब्लिशमेंट के लिए काम होगा उसमें जो ये अफ़गानिस्तान द्वारा लेड होना चाहिए, अफ़गानिस्तान उसको लीड करें, लेकिन इस बात को इंश्योर किया जाए कि वहाँ पर पीस एस्टेब्लिशमेंट होगी, माइनॉरिटीज़ और जो वुमेन्स हैं उनके राइट्स को प्रोटेक्ट किया जाएगा। इन सब के अलावा वहाँ पर एक कंसर्न ये ज़रूर होगा कि यूएस ट्रूप्स वापस जा रहे हैं तो एक तरीके से गैप ना बने, उन सब उन सब चीज़ों को भी वहाँ पर ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। तो इंडिया के इंपॉर्टेंट पार्टनर अफगानिस्तान का तो हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बनती थी। इसके अलावा जीएसटी के बारे में बात की गई है कि जीएसटी क्या है, उन सब चीज़ों के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। जीएसटी एक इनडायरेक्ट टैक्सेज है और इसके अंदर जो फ़िलहाल क्या इशू है कि जीएसटी के अंदर ये प्रोविज़न किया गया था कि अगर स्टेट गवर्नमेंट को लॉस होता है तो उसको सेंट्रल गवर्नमेंट कंपनसेट करेगी। तो इसके बारे में बताया गया कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस टाइम कंपनसेट नहीं किया। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि हमारे पास रेवेन्यू जनरेट नहीं हुआ, आप मार्केट से बोरो कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ों की वजह से ये आर्टिकल ये न्यूज़ में रही, जीएसटी जो गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। तो आज के the Hindu newspaper में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।